नमस्कार दोस्तों, मैं दीप्ति गुप्ता स्वागत करती हूँ आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube चैनल Pariksha Plus पर। आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं मैथ्स के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। 2019 में जो आपका मैथ्स का पेपर आया हुआ था वो थोड़ा सा टफ आया हुआ था, तो आज मैं आपको मैथ्स के प्रीवियस ईयर 2019 में जितने आए हैं वो कराने वाली हूँ। आज की वीडियो में हम लोग पंद्रह क्वेश्चन डिस्कस करेंगे और नेक्स्ट पार्ट में इसके जो बचे हुए पंद्रह क्वेश्चन हैं वो डिस्कस करेंगे। क्लियर है आप सभी को? वीडियो को शुरुआत वीडियो की शुरुआत करने से पहले सबसे पहले मैं आपको बता दूं, हमारे ऐप पर आ, कुछ बैचेस चल रहे हैं, सुपर टेट का, यूपी टेट का, सी टेट का। आ, तो बहुत ही ऑप्टिमम फीस रखी गई है। अगर आप सभी इनमें इनरोल होना चाहते हैं तो बेझिझक आप इन दोनों नंबर्स पे कॉल करके जानकारी ले सकते हैं। डेमो ले डेमो क्लासेस लेने के बाद आप इनमें इनरोल हो सकते हैं। बहुत ही कम फीस में आपको क्वालिटी कंटेंट अच्छा प्रोवाइड कराया जाएगा। क्लियर है आप सभी को? बात कर लेते हैं अब हम अपने क्वेश्चंस की। तो बिना टाइम को गंवाए हम लोग क्वेश्चंस पर मूव करेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन आपका जो है वो आपसे कह रहा है कि यदि एक आयत की लंबाई 60% बढ़ाई जाती है तो उसकी चौड़ाई में कितने प्रतिशत की कमी करनी होगी यदि आयत का क्षेत्रफल है जो वो अपरिवर्तित रहे। अब देखिए सवाल इसको कैसे सॉल्व करेंगे। पहली बात तो मान लो पहले जो आयत की जो लंबाई है वो हम मान ले रहे हैं हंड्रेड, ठीक है। अब साठ परसेंट बढ़ाई जाती है तो वन सिक्सटी हो जाएगी, ये हो जाएगी। अब इन्होंने बोला है कि क्षेत्रफल अपरिवर्तित रहे, यानी कि क्षेत्रफल में कोई कमी ना आए, हमें चौड़ाई में कितनी प्रतिशत कमी करनी होगी। तो ऑब्वियस सी बात है, अगर हम पहले हमारी कोई लंबाई सौ थी, अब एक सौ साठ हो गई, तो अगर हम चौड़ाई को पहले एक सौ साठ से सौ कर दें तो हमारे क्षेत्रफल में कोई कमी नहीं आएगी, क्योंकि अगर हम मान लो इन दोनों आयत का जो क्षेत्रफल होता है वो क्या होता है, लंबाई गुणा चौड़ाई होता है। लंबाई हमारी ये थी और चौड़ाई हमारी ये थी, फिर लंबाई हमारी ये थी, फिर चौड़ाई हमारी ये थी। क्लियर है आप सभी को? तो क्षेत्रफल यहाँ से निकालेंगे जो आएगा और क्षेत्रफल यहाँ से निकालेंगे सेम आएगा। तो अब हम लोग देख लेते हैं कि 160 से 100 करी ना हमने, तो अब हम लोग इसका परसेंटेज निकाल लेते हैं, हमारा आंसर आ जाएगा। 160 से अगर हम 100 कर रहे हैं तो सबसे पहले हम डिफरेंस देखेंगे। डिफरेंस कितने का आ रहा है आपका, 60 का आ रहा है, ठीक है। इनिशियल आपकी कितनी थी, 160 थी, 60 बटे एक सौ साठ गुणा सौ, बस इसी को सॉल्व कर लेंगे, हमारा आंसर आ जाएगा। एक जीरो से एक जीरो कट जाएगी, बचेगा हमारा छः सौ बटे सोलह, ठीक है। छः सौ बटे सोलह, छः सौ बटे सोलह को जब हम सॉल्व करेंगे तो कैसे आएगा, सोलह से इसको काट दो, सोलह तीन अड़तालीस, अड़तालीस दो पचास दस साठ, एक सौ बीस बचेगा, और सोलह सत्ते एक सौ बारह, फिर आठ बचेगा, पॉइंट लग जाएगा हमारा, अस्सी हो जाएगा, सोलह पंचे अस्सी, thirty seven point five percent, ठीक है। यानी कि उसकी चौड़ाई में जो आपको thirty seven point five percent की कमी करनी होगी तभी उसका क्षेत्रफल अपरिवर्तित रहेगा। क्लियर है आप सभी को? बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर टू की। क्वेश्चन नंबर टू आपसे कह रहा है कि यदि किसी घन के आयतन का संख्यात्मक मान उसकी भुजाओं की लंबाई के योग के बराबर है, तो घन का कुल क्षेत्रफल यानी कि पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। ठीक है, कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल है, यहाँ पे थोड़ी सी मिस्टेक हो गई तो आप सभी इसको ध्यान रखिएगा। देखो घन का आयतन क्या होता है, आप सभी को पता है घन का आयतन हमारा क्या होता है, एक सेकेंड, घन का आयतन हमारा क्या होता है, ए क्यूब। ठीक है, अब इन्होंने क्या बोला आपसे, इन्होंने बोला है कि भाई उसकी भुजाओं की लंबाई के योग के बराबर होता है, यानी कि अगर अब हम लोग बात करें कि घन घन में जो हमारे फलक होते हैं वो कितने होते हैं, इसका आपको आइडिया होना चाहिए, इसी से आपका आंसर आएगा। ठीक है, तो पहली बात तो हमने आयतन की बात कर ली, आयतन की बात कर ली यानी कि घन का आयतन जो ए क्यूब है, अगर हमारे घन में बारह फलक होते हैं, बारह, तो उसकी भुजाएं भुजाओं की लंबाई के योग के बराबर है। अगर ए मान लें एक को, तो फिर बारह को कितना हो जाएगा, ट्वेल्व ए हो जाएगा। यहाँ से ए से ए कट जाएगा तो ए स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ट्वेल्व आ जाएगी। क्लियर है आप सभी को इतनी बात? I hope आप सभी को क्लियर हो गई होगी। ठीक है, अब देख लेते हैं जो पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है घन का वो क्या होता है। घन का जो पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है वो हमारा क्या होता है, सिक्स ए स्क्वायर, यानी कि सिक्स इंटू ए स्क्वायर की वैल्यू है हमारी ट्वेल्व, तो हमारा आंसर कितना आ जाएगा, सेवेंटी टू। सेवेंटी टू है हमारा ऑप्शन नंबर बी। क्लियर है आप सभी को? यानी कि सेवेंटी टू हमारा यहाँ से आंसर हो जाएगा। I hope आपको इतनी बात क्लियर हो गई होगी, इसमें आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आई होगी। ठीक है, आप बस इस कुल क्षेत्रफल नहीं है, ये पृष्ठीय क्षेत्रफल है, इतना याद रखना, नहीं तो सवाल गलत हो जाएगा। ठीक है, बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की। क्वेश्चन नंबर थ्री आपसे कह रहा है कि 2018 में अमित का वेतन जो था वो एक लाख सॉरी इकाई दाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख बारह लाख बारह लाख सॉरी जो अमित का वेतन था इकाई दाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख एक लाख छब्बीस हजार पाँच सौ रुपये था। ठीक है, अब 2016 से 2018 के बीच अमित का वेतन क्रमशः कितना बढ़ा है, दस परसेंट और पंद्रह परसेंट। अब 2016 में उसका वेतन इन्होंने पूछा है कि क्या था। देखो सबसे पहले आपको मैं बता दूं, अगर किसी भी सवाल में अगर परसेंटेज इंक्रीज और डिक्रीज का सवाल आ रहा है दो जगह से, तो आप उसमें नेट परसेंट चेंज का फॉर्मूला लगाइए। ठीक है, नेट परसेंट चेंज का फॉर्मूला आपका क्या होता है, नेट परसेंट चेंज का फॉर्मूला होता है x plus y plus minus x y upon hundred. अब x और y आपका डिपेंड करता है कि आपकी इंक्रीज हो रही है परसेंटेज या फिर डिक्रीज हो रही है। अगर इंक्रीज हो रही है तो आप प्लस में x ले लेंगे या प्लस में y ले लेंगे, अगर आपका डिक्रीज हो रहा है तो आप माइनस में x या y ले लेंगे। ठीक है, अब हम यहाँ से देख लेते हैं पहले तो कि कितनी परसेंट उसकी वेतन बढ़ती है। सबसे पहले उसकी दस परसेंट इंक्रीज हो रही तो प्लस का टेन प्लस पंद्रह परसेंट इंक्रीज हो रही पंद्रह हो गया। अब प्लस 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 रहेगा हमारा पंद्रह दामन डेढ़ सौ बटे सौ। ठीक है, पच्चीस प्लस अब यहाँ से ये कट जाएगा वन पॉइंट फाइव, यानी कि ट्वेंटी सिक्स पॉइंट फाइव इसकी वेतन इंक्रीज हुई है। क्लियर है। अब देखो पहले इसकी वेतन कितनी होगी, हंड्रेड परसेंट होगी, अब इसकी वेतन कितनी इंक्रीज होगी? 26.5, तो टोटल कितनी हो जाएगी? 126.5% इसकी वेतन इंक्रीज हो चुकी है। लेकिन 126.5 जो वेतन इंक्रीज हुई है ये किसकी वैल्यू के बराबर है? 126,500 के बराबर। क्लियर है आप सभी को? एक इतने परसेंट इंक्रीज हुई थी। अब पॉइंट से यहाँ पे जीरो आ जाएगा और ये काट दीजिए आप, तो एक परसेंट की वैल्यू कितनी आ जाएगी आपकी? एक हज़ार। यहीं से सौ परसेंट की वैल्यू निकाल लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा सौ और तीन जीरो, सौ और तीन जीरो आपका आंसर ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। क्लियर है आप सभी को? बहुत ही आसान सवाल, आसान तरीके से मैं आपको सवाल समझाने की कोशिश कर रही हूँ। इसमें आप नहीं तो बहुत माथा पच्ची करेंगे और आपका आंसर नहीं आएगा। ठीक है, तो समझने की आप पूरी पूरी कोशिश कीजिएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की। क्वेश्चन नंबर फोर आपसे कह रहा है कि दो संख्याओं का मासा और लासा छः और चार सौ बत्तीस है, एक संख्या अड़तालीस है, दूसरी संख्या क्या है? इसका फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए, S C F into L C M बराबर पहली संख्या गुणा दूसरी संख्या। ठीक है, अब आपका मासा दे रहे हैं छः, एल सी एम दे रहे हैं चार सौ बत्तीस, पहली संख्या आपकी अड़तालीस, दूसरी संख्या आपकी वाई, छः और अड़तालीस, आठ से इसको काट दो, आठ पंचे चालीस और तीन आठ चौको बत्तीस, यानी कि वाई की वैल्यू जो है आपकी कितनी आ गई? फिफ्टी फोर। फिफ्टी फोर आपका ऑप्शन नंबर डी यहाँ से राइट हो जाएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की। क्वेश्चन नंबर फाइव आपसे कह रहा है कि यदि महीने की सोलह तारीख को तीसरा शुक्रवार पड़ता है तो महीने के चौथे मंगलवार की तारीख क्या होगी? देखो, तीसरा शुक्रवार सोलह तारीख को पड़ रहा है और चौथे मंगलवार की आपसे तारीख पूछी है। आपको इसमें थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाना पड़ेगा। सबसे पहले हम लोग मंथ का पहला दिन निकालेंगे और फिर हम लोग चौथा मंगलवार निकाल लेंगे। अब ये कैसे निकालेंगे? देखो, जो मंथ का तीसरा शुक्रवार है वो कब पड़ रहा है? थर्ड फ्राइडे कब पड़ रहा है? सॉरी, आपका जो थर्ड फ्राइडे है वो कब पड़ रहा है? सोलह तारीख को। ठीक, अगर हम लोग सेकंड फ्राइडे की बात करें तो कब पड़ेगा? भाई सात दिन हम इससे माइनस कर देंगे, नौ तारीख को पड़ेगा। फर्स्ट फ्राइडे की बात करें तो कब पड़ेगा? सात दिन फिर से माइनस कर दो, दो तारीख को, यानी कि दो तारीख को पहला शुक्रवार पड़ेगा। तो एक तारीख को जो हमारा है वो कौन सा दिन पड़ेगा यहाँ से बताइए आप सभी? बृहस्पतिवार पड़ेगा। क्लियर है? अब हमने निकाल ली कि भाई हमारा जो महीना है उसकी पहली तारीख को बृहस्पतिवार है, हमें निकालना है कि चौथा मंगलवार कब होगा। ठीक है, अब हम लोग पहली ता, पहली तारीख को बृहस्पतिवार निकाल लिया है। अब हम लोग पहला मंगलवार निकालेंगे अगर, तो पहला जो आपका मंगलवार है पहला मंगलवार है वो आपका कब आएगा? बृहस्पतिवार के बाद आप ऐड कर लीजिए, बृहस्पतिवार, शुक्रवार, शनिवार, रविवार, सोमवार, मंगलवार। ये एक तारीख थी, ये दो थी, ये तीन थी, ये चार थी, ये पाँच थी, ये छः थी, यानी कि छः तारीख को आपका पहला मंगलवार पड़ेगा। ठीक, क्लियर है आप सभी को। अब इन्होंने पूछा है चौथा मंगलवार, ठीक है, चौथा मंगलवार यानी कि अब हमारा पहला मंगलवार आ गया, दूसरा मंगलवार कब पड़ेगा? तेरह तारीख को। तीसरा कब पड़ेगा? बीस तारीख को। चौथा कब पड़ेगा? सत्ताईस तारीख को। सात दिन ऐड करते चले जाएंगे, सत्ताईस तारीख यानी कि ऑप्शन नंबर बी यहाँ से राइट हो जाएगा। कॉमन सेंस का सवाल था, कोई बहुत बड़ी बात नहीं थी। क्लियर है आप सभी को। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की। सिक्स में आपसे पूछ रहा है कि त्रिभुजाकार प्रिज्म में कितने शीर्ष होते हैं। ठीक है, देखो सवाल थोड़े से डिफरेंट आए थे तो इसलिए थोड़ा सा पेपर पेपर का लेवल टफ माना गया था। अब इसमें इन्होंने पूछे प्रिज्म में कितने शीर्ष होते हैं। ठीक है, अब प्रिज्म में शीर्ष की संख्या जो निकाली जाती है वो कैसे निकाली जाती है, इसका एक फॉर्मूला होता है टू इंटू आधार में भुजाओं की संख्या, आधार में भुजाओं की संख्या। ठीक है, अब टू इंटू त्रिभुजाकार प्रिज्म जो होगा उसमें आधार में भुजाओं की संख्या कितनी होती है? तीन होती है, तो इसका आपका आंसर सिक्स हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी यहाँ से सही हो जाएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की। सेवन आपसे क्या पूछ रहा है कि यदि दस रुपए में छः केले खरीदे जाएं, छः रुपए में चार केले बेचे जाएं तो हानि कितने प्रतिशत होगी। देखो इसका एक छोटा सा फॉर्मूला होता है, वो मैं आप सभी को बताती हूँ कैसे किया जाता है। जब कोई भी मान लो वस्तु है, ए रुपए में बी वस्तु खरीदी जाए, ठीक है, सी रुपए में डी वस्तु खरीदी जाए, ऐसे होता है। ठीक है, तो आपका जो फॉर्मूला निकलता है उसमें पूरे, अगर पूरे लेन देन में प्रतिशत हानि या प्रतिशत लाभ पूछा है तो आपका जो फॉर्मूला होता है वो होता है आपका B into C minus A into D upon फिर से A into D into hundred percent. बस इसमें आप वैल्यू रख दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। इसी तरीके से अब हम लोग इसमें वैल्यू रखने की कोशिश करते हैं। देखो दस रुपये में हमारे छः केले थे, छः रुपये में हमारे चार थे, तो बी इंटू सी यानी कि छानक छत्तीस माइनस दस इंटू चार यानी कि चालीस अपॉन दस इंटू चार चालीस गुणा सौ प्रतिशत। ठीक है, अब आपका कितना आ जाएगा, माइनस का चार माइनस छत्तीस में से चालीस जाएगा, कितना बचेगा, माइनस का चार अपॉन चालीस गुणा सौ। ठीक है, इसको मैं यहाँ लिख देती हूँ, माइनस का चार बटे चालीस गुणा सौ। अब चार से दस जाएगा, दस से दस हो जाएगा, बराबर माइनस दस प्रतिशत, यानी कि आपकी दस प्रतिशत की है जो वो पूरे लेन देन में हानि होगी। आपका आंसर ऑप्शन नंबर ए यहाँ से हो जाएगा।
क्लियर है? बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर एट की। एट आपसे पूछ रहा है कि एक ग्राम बराबर, सॉरी, एक ग्राम बराबर क्या होता है? तो एक, पहली बात तो आपको ये सब पता, ये चीज़ छोटे से ही पता होगी कि एक किलोग्राम बराबर कितना होता है, एक हज़ार ग्राम। ठीक है, तो एक ग्राम की वैल्यू आपकी कितनी आ जाएगी, एक बटे एक हज़ार किलोग्राम। एक बटे एक हज़ार को आप क्या लिख सकते हैं, ten to power minus three kilogram. Clear है? अब देख लो ten to power minus three किस में है, बी में है, तो आपका ऑप्शन नंबर बी यहाँ से सही हो जाएगा, यानी कि डी नंबर ऑप्शन में आपका बी सही है। ठीक है, एट्थ आपका हो गया। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की। क्वेश्चन नंबर नाइन आपसे कह रहा है कि जीरो पॉइंट जीरो वन का whole square, zero point zero one को पहले हम zero, zero point, zero point zero one का होल स्क्वायर प्रतिशत में कैसे लिखा जा सकता है? तो पहले तो हम इसको वन अपॉन हंड्रेड मतलब पॉइंट हटा के जीरो नीचे ले लेंगे, इसका होल स्क्वायर है। ठीक है, अब इसको कैसे सॉल्व करेंगे, देखो वन अपॉन हंड्रेड का होल स्क्वायर और इसमें प्रतिशत में सॉल्व करना है तो क्या करेंगे हम लोग, सौ प्रतिशत लगा देंगे, तभी तो हमारा प्रतिशत में आंसर आ जाएगा, है कि नहीं। तो अब इसको सॉल्व कर लो, एक दो स्क्वायर है तो चार जीरो हो जाएंगे इंटू सौ प्रतिशत, सौ से सौ काट दो, यानी कि एक बटे सौ प्रतिशत, एक बटे सौ प्रतिशत आप देख लो, एक ये है एक बटे सौ प्रतिशत, एक बटे सौ को आप क्या लिख सकते हैं, पॉइंट जीरो वन प्रतिशत, यानी कि पॉइंट जीरो वन प्रतिशत ये भी है। तो ए और डी किस में है, ए और डी, यानी कि ऑप्शन नंबर डी यहाँ से आपका राइट हो जाएगा। क्लियर है आप सभी को? बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की। क्वेश्चन नंबर टेन आपसे कह रहा है कि कोई दो संख्याएं हैं, ठीक है, इनका अंतर और गुणनफल कितना है, पाँच और छत्तीस, संख्याओं के व्युत्क्रमों का अंतर आपसे पूछा है। कोई दो संख्याएं मान लो ए और ए बराबर है पाँच, बी बराबर है छत्तीस, ठीक है, व्युत्क्रम का अंतर अंतर आपसे पूछा है तो one upon B minus one upon A की वैल्यू आपको निकालनी है। तो यहाँ कितना आ जाएगा, सॉरी ए बराबर आपका कितना दिया है पाँच, बी बराबर आपका दिया है छत्तीस, ठीक, A one upon A minus one upon B की वैल्यू निकालनी है तो B minus A upon A भी हो जाएगा। अब इन्होंने बोला है कि दो संख्याओं का अंतर है पाँच, अंतर कितना है पाँच और आपका गुणनफल कितना है छत्तीस, तो पाँच बटे छत्तीस आपका आंसर हो जाएगा, पाँच बटे छत्तीस ऑप्शन नंबर ए यहाँ से आपका राइट हो जाएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन की। इलेवन आपसे कह रहा है कि यदि किसी कमरे की लंबाई को 10 प्रतिशत कम किया जाता है, चौड़ाई को 20 प्रतिशत कम किया जाता है और ऊंचाई को 5 प्रतिशत बढ़ाया जाता है तो आयतन में कितने प्रतिशत का परिवर्तन आएगा? अब देखो ये सवाल कैसे करेंगे। देखो ये सवाल जो है ये भी आपका हम नेट परसेंट चेंज से सॉल्व करेंगे। नेट परसेंट चेंज आपका सबसे सरल चीज़ होती है जिससे आप परसेंटेज में चीज़ें निकाल सकते हैं कि किस तरीके से इसमें माइनस या मतलब नेट परसेंट चेंज बढ़ाए या फिर घटाए, ठीक है। तो सबसे पहले हम नेट परसेंट चेंज में दो दो वैल्यूज़ का ले, दो वैल्यूज़ को लेते हैं, इसलिए हम दो दो वैल्यूज़ को लेके इसका आंसर निकालने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले लंबाई को 10 प्रतिशत कम किया जाता है तो माइनस दस हो गया, चौड़ाई को 20 प्रतिशत कम किया जाता है माइनस बीस, माइनस माइनस आपका प्लस हो जाएगा, बीस दशमलव दो सौ, दो सौ बटे सौ, यानी कि माइनस का बीस दस तीस और प्लस का दो, ठीक, सौ से ये कट जाएगा, तो माइनस का अट्ठाईस प्रतिशत तो पहले आ गया हमारा, लंबाई और चौड़ाई को जब कम किया जाता है। अब माइनस का अट्ठाईस प्रतिशत ये हो गया और पाँच प्रतिशत आपकी ऊंचाई बढ़ाई जाती है। अब इन दोनों में नेट परसेंट चेंज लगा देंगे तो आपका क्या हो जाएगा, माइनस का अट्ठाईस, पाँच प्रतिशत ये बढ़ाया जाता है, फिर प्लस माइनस माइनस अट्ठाईस गुणा पाँच बटे सौ, ठीक, आठ पाँच तेरह, अट्ठाईस में से पाँच जाएगा तो कितना बचेगा, तेईस, सही है, माइनस पाँच अट्ठे चालीस, चार पाँच दूनी दस, चार चौदह बटे सौ, यानी कि माइनस तेईस और माइनस का आपका हो जाएगा वन पॉइंट फोर। क्लियर है? तो आपका माइनस माइनस ये ऐड हो जाएगा, माइनस का चौबीस दशमलव चार, यानी कि चौबीस दशमलव चार की आपकी टोटल आयतन में कमी आएगी, चौबीस दशमलव चार, यानी कि ऑप्शन नंबर बी यहाँ से राइट हो जाएगा। क्लियर है आप सभी को? इसमें आपको कोई परेशानी तो होगी नहीं? ओके, चलो अब बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की। ट्वेल्व आपसे कह रहा है कि, ट्वेल्व क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि किसी कमरे की लंबाई और चौड़ाई क्रमशः पंद्रह मीटर सत्रह सेंटीमीटर और नौ मीटर दो सेंटीमीटर है। अब देखो कितनी कंफ्यूजिंग लाइन लिखी है। लंबाई आपकी पूरी इतनी दी है, ठीक है, और चौड़ाई आपकी पूरी इतनी दी है, इसी में कंफ्यूज बहुत सारे लोग हो गए थे। तो लंबाई आपकी कितनी हो जाएगी, पंद्रह मीटर सत्रह सेंटीमीटर, एक मीटर बराबर आपका होता है सौ सेंटीमीटर, यानी कि पंद्रह सौ और सत्रह, यानी कि पंद्रह सौ सत्रह सेंटीमीटर आपकी लंबाई हो गई, ठीक है। अब आपकी जो चौड़ाई है वो कितनी है, चौड़ाई आपकी हो जाएगी नौ मीटर दो सेंटीमीटर, एक मीटर बराबर सौ सेंटीमीटर, यानी कि नाइन हंड्रेड और दो यानी कि नौ सौ दो सेंटीमीटर लंबाई हो गई और आपकी चौड़ाई हो गई। क्लियर है? अब देखो कमरे की लंबाई हमें मिल गई, चौड़ाई मिल गई। अब हम कमरे के फर्श का जो क्षेत्रफल है वो निकाल लेते हैं। क्षेत्रफल बराबर क्या होता है, लंबाई गुणा चौड़ाई, यानी कि पंद्रह सौ सत्रह गुणा नौ सौ दो आपका ये हो जाएगा कमरे का क्षेत्रफल। क्लियर है आप सभी को?
I hope clear होगा। अब इसमें क्या करना है आपको, वर्गाकार टाइल्स की न्यूनतम संख्या क्या होगी, न्यूनतम संख्या आपको निकालनी है जो उसमें वर्गाकार टाइल्स लगेंगे, ठीक है। तो वर्गाकार जो टाइल्स लगेंगे उसमें क्या होगा, आपको इस वैल्यू का मासा निकालना पड़ेगा ना, क्योंकि न्यूनतम संख्या निकालनी है। तो जब आप इसका मासा निकालेंगे 1517 गुणा 902, ठीक, जब आप इसका एच सी एफ निकालेंगे तो एच सी एफ आपका आएगा 41 सेंटीमीटर। 41 मैंने डायरेक्ट बता दिया है, आप इसको खुद से निकालिएगा। एच सी एफ निकालना I hope आप सभी को आराम से आता होगा। मैं इस टैब की स्क्रीन पे बहुत ज़्यादा नहीं आपको बता पाऊंगी, इसलिए आप इसका एच सी एफ निकाल सकते हैं, पूरी प्रोसेस मैं आपको बता रही हूँ, ठीक है। जब इसका एच सी एफ आ जाएगा 41 सेंटीमीटर, तो देखो टाइल्स, पहली बात तो आपको क्या यहाँ से आपको न्यूनतम संख्या मिल गई टाइल्स की, लेकिन अब जो टाइल्स का क्षेत्रफल है वो क्या रहेगा, टाइल्स का जो क्षेत्रफल है वो आपका हो जाएगा 41 इंटू फोर्टी वन। क्लियर है। अब आपको क्या करना है, टाइल्स की न्यूनतम संख्या निकालनी है। न्यूनतम संख्या के लिए जो आपका कमरे का क्षेत्रफल था वो कितना था, 1517 गुणा नौ सौ दो बटे टाइल्स की जो टाइल्स का जो क्षेत्रफल आया था वो आपका आया था 41 इंटू फोर्टी वन, ठीक है। जब आप इसको सॉल्व कर लेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा 814, यानी कि ऑप्शन नंबर ए। इसको आप सॉल्व करके देख लीजिएगा, आपको यही आंसर मिलेगा 814, यानी कि जो टाइल्स की न्यूनतम संख्या है वो आपकी आ जाएगी 814। क्लियर है आपको? 12 नंबर का आपका ऑप्शन नंबर ए यहाँ से सही हो जाएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 13 की। 13 आपसे पूछ रहा है कि 2153 की घात एक सौ सड़सठ, इसके गुणनफल की इकाई अंक आपसे पूछा है, ठीक है। अब इकाई अंक कैसे निकालते हैं? इकाई अंक निकालने के लिए सबसे पहले जो आपको ये पावर दी होती है इसको आप 4 से भाग देते हैं। सबसे पहले 4 से भाग दीजिए, चार चौको सोलह, चार एकन चार, बचेगा कितना आपका, 3 शेष बच रहा है, ठीक है, 3 शेष बच रहा है आपका। अब इकाई का अंक जो होता है, जो इकाई का अंक आपका होगा वो क्या होगा, जो आप पहली बात तो आपको पावर में 3 शेष बचा है, जो इकाई का अंक ये 3 है, पावर कितनी बची 3, तो तीन त्रिका नौ तीन सत्ताईस, यानी कि 7 आपकी जो इकाई की वैल्यू है वो आ जाएगी। ऑप्शन नंबर बी यहाँ से सही हो जाएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 14 की। 14 आपसे कह रहा है कि यदि एक भिन्न के अंश में 20% और हर में 25% बढ़ाते हैं तो संख्या 3/5 हो जाती है, मूल भिन्न क्या होगी। देखो अब इसका सबसे सरल और सिंपल तरीका मैं आपको बताती हूँ, उससे आपका 1 मिनट में इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। बाकी आपको जो तरीका आता है वो वेल एंड गुड, लेकिन अगर आपको मेरा तरीका पसंद आता है तो आप इसको ज़रूर अप्लाई कीजिएगा। देखो सबसे पहले जो आपकी भिन्न हो रही है उसको लिख लो, 3/5 लिख लिया। अब अंश में 20 प्रतिशत की बढ़ाई, बढ़ोतरी कर रहे हैं तो आप हर में इसको मतलब उल्टा करके लिखते हैं। अगर अंश में 20 प्रतिशत की कर रहे हैं तो आप हर में 120 लिख देंगे, हर में आप 25 प्रतिशत की बढ़ोतरी कर रहे हैं तो अंश में 125 लिख देंगे। क्लियर है? यानी कि आप इसको उल्टा करके लिख देते हैं और जो आपकी भिन्न आती है उसको लिख लेते हैं। अब पाँच से काट दीजिए, पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस और ये हो जाएगा चालीस, पाँच पंचे चालीस, पाँच अट्ठे चालीस, पाँच बटे आठ आपका यहाँ से आंसर हो जाएगा। ठीक, पाँच बटे आठ यानी कि ऑप्शन नंबर सी। समझ में आया? जो भी आपकी भिन्न होगी वो लिख लो, और अगर आप अंश में बढ़ा रहे हैं तो हर में बढ़ा के लिख दो सौ में ऐड करके, और अगर हर में बढ़ा रहे हैं तो अंश में बढ़ा के लिख दो सौ में ऐड करके, और इसको सॉल्व कर लो, आंसर आ जाएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन और लास्ट क्वेश्चन की। लास्ट क्वेश्चन है आपका कि आठ से पूर्णतः विभाजित कौन सी संख्या है। सबसे पहले इसके लिए आपको क्या आना चाहिए, आठ का डिविजिबिलिटी रूल आना चाहिए। तो आठ का जो डिविजिबिलिटी रूल है वो आपका कहता है कि लास्ट के जो तीन अंक हैं वो आपके आठ से विभाजित होने चाहिए। ठीक, अब हम देख लेते हैं। सबसे पहले इसमें देखो आठ तिरका चौबीस हो रहा है, इसमें देखो आठ दूनी सोलह और छः ये नहीं हो रहा, इसमें देखते हैं आठ एकन आठ चार, आठ छः अड़तालीस ये भी हो रहा है, इसमें देखते हैं आठ एकन आठ चार ये भी नहीं हो रहा, यानी कि आपका फर्स्ट और थर्ड आपका सही होगा। फर्स्ट और थर्ड आपका किसमें है, ऑप्शन नंबर डी में है, इसलिए आपका फिफ्टीन का ऑप्शन नंबर डी यहाँ से राइट हो जाएगा। क्लियर है आप सभी को? तो आज की वीडियो में हम लोगों ने डिस्कस किए 2019 के 15 क्वेश्चंस। आई होप आप सभी को वीडियो पसंद आया होगा और क्वेश्चन समझ में भी आए होंगे। कोई भी प्रॉब्लम आती है तो कमेंट बॉक्स में आप अपनी क्वेरी डाल सकते हैं, उसको सॉल्व करने की पूरी कोशिश की जाएगी। और वीडियो को ख़त्म करने से पहले हर बार की तरह आपको बता दूं कि हमारे यहाँ एल टी ग्रेड का बैच चल रहा है। अगर आप सभी कोई भी इंटरेस्टेड हैं तो आप इन नंबर्स पे कॉल करके अपनी क्वेरी को सॉल्व कर सकते हैं और बैच में एडमिशन ले सकते हैं। बैच की फ़ीस सिर्फ और सिर्फ सिक्स नाइन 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 छः सौ निन्यानवे रुपये है। क्लियर है आप सभी को? तो आज की वीडियो में इतना ही, बाकी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में और क्वेश्चंस लेकर के। बाकी जो पंद्रह क्वेश्चन है वो मैं नेक्स्ट पार्ट में लेके आऊँगी। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी अपना ख्याल रखिएगा।